नमस्कार, हिंदी डिक्टेशन यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। रेडी हो जाइए फाइव सेकेंड में हिंदुस्तान समाचार पत्र से sampadkiya dictation लिखने के लिए। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने पृथ्वी की एक तस्वीर जारी की है, जिसमें भारत रात के वक्त भी खूब चमक रहा है। यह चमक ऐसी है मानो अंतरिक्ष से कोई भी देखे तो आकर्षित हो जाए। अंतरिक्ष शुरू से ही जिज्ञासा और अनुसंधान का केंद्र रहा है, मगर एक तथ्य यह भी है कि भारत का अंतरिक्ष अभियान अभी समय से कम से कम 10 साल पीछे चल रहा है। ऐसे में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के अध्यक्ष एस सोमनाथ की ताज़ा घोषणाएँ किसी खुशखबरी से कम नहीं है। पहली घोषणा यह है कि भारत का तीसरा चंद्र मिशन चंद्रयान तीन पूरी तरह से तैयार है और संभवतः इस साल के मध्य तक लॉन्च कर दिया जाएगा। इसरो प्रमुख ने अहमदाबाद में आयोजित चौथे भारतीय ग्रह विज्ञान सम्मेलन में यह घोषणा की है। अंतरिक्ष और ग्रहों की खोज के लिए भारतीय क्षमता आज एक जरूरी विषय है, जिस पर सभी अंतरिक्ष वैज्ञानिकों को पूरे मनोयोग से काम करना चाहिए। पिछले महीने से ही यह संकेत मिलने लगे थे कि चंद्रयान तीन पूरी तरह से तैयार है। लगातार परीक्षणों के बाद वैज्ञानिकों में यह विश्वास पैदा हुआ है कि चंद्र अभियान में इस बार कोई कमी नहीं रहेगी। दूसरी महत्वपूर्ण घोषणा भारत के पहले सौर अभियान को लेकर है।
आदित्य एल वन भारत का पहला सौर अभियान है। इसे भी इसी साल के मध्य तक लॉन्च किया जाएगा। यह सूर्य को करीब से देखने की एक कोशिश है और अगर यह अभियान सफल रहा तो भारत अंतरिक्ष विज्ञान में अलग श्रेणी के देशों में शामिल हो जाएगा। भारतीय वैज्ञानिक ही नहीं, बल्कि दुनिया के अन्य वैज्ञानिक भी इस सौर अभियान के नतीजों का इंतज़ार करेंगे। डॉक्टर सोमनाथ ने विश्वास जताया है कि हम इस अभियान को बड़ी सफलता दिलाएँगे। बहरहाल, सौर अभियान से ज़्यादा महत्वपूर्ण हमारे लिए चंद्र अभियान है। चंद्रयान एक पूरी तरह सफल रहा था, लेकिन चंद्रयान दो की विफलता ने हमें एक तरह से पीछे धकेल दिया और अब चंद्रयान तीन की सफलता हर हाल में सुनिश्चित रहने में ही देश हित है। ऐसे अभियान जब सफल होते हैं, तब दुनिया में मजबूती का संदेश जाता है और जब नाकाम होते हैं, तब प्रतिकूल देशों को हंसने का मौका मिलता है। ऐसा चंद्रयान दो के समय हुआ था। इसमें कोई संदेह नहीं कि वैज्ञानिकों को पूरी चुनौती स्वीकार करते हुए अंतरिक्ष अभियान को तेज करना चाहिए। यहाँ दूसरे देशों से प्रतिस्पर्धा का भाव जरूरी है। गौर करने की बात है कि जब से अंतरिक्ष में रूस और अमेरिका की होड़ खत्म हुई है, तब से कोई इंसान चाँद पर नहीं गया है। इसरो के अनुसार चंद्रयान तीन की संरचना चंद्रयान दो की तरह ही होगी। यह ऑर्बिटर, लैंडर और रोवर से लैस होगा। हालाँकि इस यान पर पिछले यान की तुलना में कम भार होगा।
यहाँ प्राथमिक उद्देश्य लैंडर को चंद्रमा की कक्षा में ले जाना और उसे वहाँ सतह पर सुरक्षित उतारना होगा। चंद्र अभियान के मामले में विगत दिनों में अमेरिका, जापान, चीन के अंतरिक्ष केंद्र कहीं बेहतर काम कर रहे हैं। चीन तो सबसे ज़्यादा तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। उसने अमेरिकी तकनीक से काफ़ी कुछ सीखा है। भारत को भी मित्र देशों के साथ मिलकर अंतरिक्ष अभियान को तेज करना चाहिए। जापान के साथ भारत सहयोग करके चल सकता है। अमेरिका से भी हम सहयोग ले सकते हैं। अमेरिका चाँद पर इंसानों को उतारने के अभियान में बहुत आगे बढ़ गया है। वहाँ अब अंतरिक्ष यात्रियों के नाम की घोषणा का इंतज़ार है। उम्मीद करता हूँ डिक्टेशन आपको अच्छी लगी होगी, आपने बहुत अच्छे से लिखा होगा। जो वर्ड आपको डिफिकल्ट लगे हो उनको देखिए, उनकी हिंदी देखिए, उनकी आउटलाइंस बनाकर खूब प्रैक्टिस करिए। That's all, thank you.